ओम, शांती, मनोबल और मनसा सिवा, याद और याद की शक्ति, इस विशे पर हम आज देख रहे हैं, याद की यात्रा, करने का आधाफ, मन और बुद्धि, याद की यात्रा, याद की यात्रा, अर्थात अपने में परिवर्तर लाने का आधार है, मन और बुद्धि, नमबर एक बाबा ने कैसे समझाया याज की यात्रा किस आधार से करते हो याज के द्वारा अपने जीवन में सुधार किस आधार से करते हो चर्तिकला कैसे बनते हो संकल्प शक्त मन के आधार से सबसे पहले मुझे संकल्प करना है कि मुझे स्रेष्ट बनना है मुझे बाबा की स्रीमत पर चलना है तभी मैं नर से नाराय, नारिष से लक्ष्मी, मनुश्य से देवता, पतित से पावन बन सकोगा यह संकल्प चाहिए सबसे पहले 18 नुवंबर 1985 को बाबा ने समझाया नंबर 2, बुद्धी भी पाव है जिससे याद की यात्रा करते है बुद्धी से याद करना है कि कोई भी बात जो बाबा ने समझाया है उसे बुद्धी स्विकार करेगी तो वो मन के आदेश देगी इस शरीर से कर्म मिलाने के लिए जब हमारी धारना बनेगी कर्म में आएगा हमार बार वो कर्म में आते हुए संसकार बनेगा क्योंकि संसकार बनाने का कारिय बुद्धी का है जितना ज़्यादा बार बुद्धी उसको कर्म में लाएगी उतना पका संसकार बनेगा ये बाबा ने 27 अप्रायर 1975 को समझाया अच्छा, ओम शांती और विस्तार से जानने के लिए विश्व में 140 देशों में प्रजा पिता ब्रमा कुमारी इश्वरिय विश्व विद्या लेके किसी भी सेवा केंडर पर समपर्क करे और यदी कोई प्रशन है तो 9213106986 पर केवल टेलिग्राम करे 9650692270 पर केवल वाट्सेप करे और नहीं ओग शांती